Hello and welcome. इस वीडियो में हम पढ़ेंगे A Thing of Beauty by John Keats, जो कि Jkbose 12th class English Flamingo book की फोर्थ पोएम है। बहुत ही इंपॉर्टेंट पोएम है, बहुत ही इंटरेस्टिंग पोएम है। वीडियो को एंड तक देखिएगा, एंड में हम इसके क्वेश्चंस भी करेंगे। चलिए शुरू करते हैं। John keats जो है एक ब्रिटिश रोमांटिक पोएट थे, ठीक है, और ये जो है इनकी जल्दी डेथ हुई थी, इनको टीबी हुआ था। इन्होंने बहुत सारी पोएम लिखी थी, जो छोटी सी ज़िंदगी थी वो पूरी वक़फ़ की थी पोएम्स लिखने में। इनकी बहुत सारी पोएम्स हैं, मगर ये जो है A Thing of Beauty ये एक एक्सक्रिप्ट है। कहाँ से लिया गया? ये एंडिमियन से लिया गया। इनकी एक बहुत बड़ी पोएम है, रोमांस है, जिसका नाम है एंडिमियन अ रोमांस। वहाँ से जो है एक्सक्रिप्ट लिया गया है। ये रोमांस जो है एक ग्रीक लीजेंड के बारे में है, ग्रीक स्टोरी के बारे में है, और यहाँ जो है A Thing of Beauty हम पढ़ेंगे, बहुत ही इंटरेस्टिंग है। तो यहाँ पे जो है पोएट बोलता है A thing of beauty is a joy for ever, its loveliness increases, it will never pass into nothingness but will keep. यहाँ तक पढ़ेंगे। जो बोलता है जो ब्यूटी की चीज़ है, जो ब्यूटी यहाँ का मतलब है नेचर, जो कुदरत की बनाई हुई चीज़ें हैं, उसकी ब्यूटी जो है उससे जॉय जो मिलती है, खुशी मिलती है, हमेशा के लिए खुशी मिलती है, ठीक है। चाहे माउंटेन हो, चाहे बगीचे हो, चाहे गार्डन हो, कुछ भी हो, कुछ भी नेचर की चीज़ हो, उससे हमेशा हमें क्या मिलती है, जॉय मिलता है, खुशी मिलती है। और लवलीनेस, लवलीनेस इसकी खूबसूरती जो है हमेशा बढ़ती है। It will never pass into nothingness, और ये ये ब्यूटी की चीज़ें हैं ये नथिंगनेस में चेंज नहीं होती हैं, मतलब कभी फेड नहीं होती हैं, कभी जो है ख़त्म नहीं होती हैं। ये हम तक है कितना हम उसको जो है क्या करें, एडमायर करें, कितना हम उसको पसंद करें, वो हम तक डिपेंड करता है। तो यहाँ पे पोएट बोल रहा है कि जो ब्यूटी की चीज़ें हैं वो हमेशा रहने के लिए हैं और इनकी खूबसूरती जो है हमेशा बढ़ती है। I hope यहाँ तक आपको समझ आ गया होगा। नेक्स्ट पॉइंट बोलता है but will keep a bower quiet for us and a sleep full of sweet dreams and health and quiet breathing. यहाँ पे पोएट बोलता है कि जो ये Thing of Beauty है ये हमारे लिए क्या करती है, अ बवर फॉर अस। बवर होता है छाँव, शेड। ये जो ब्यूटी, ब्यूटी मैंने बोला था किसके बारे में बात कर रहे हैं, नेचर के बारे में बात कर रहे हैं। जैसे दरख्त हैं, पेड़ हैं, पौधे हैं, जैसे ये Thing of Beauty क्या करते हैं, हमारे लिए एक छाँव रखती है। हम जो है कभी जाते हैं, कभी पेड़ के नीचे बैठते हैं, वहाँ पे सोते हैं, ठीक है। तो इस तरह की बातें कर रहे हैं कि जो ब्यूटी की चीज़ें हैं, जो खूबसूरत चीज़ें हैं, जो नेचर है, हमारे लिए बवर भी रखता है। And sleep full of sweet dreams, और हम बड़े साउंड स्लीप वहाँ पे ले सकते हैं, बड़े स्वीट ड्रीम्स यहाँ पे ले सकते हैं।
पोइट यहाँ पे बोलते हैं हम अगर इन पेड़ों के नीचे सोएंगे हमें अच्छे अच्छे सपने आ सकते हैं, अच्छी हेल्थ रह सकती है, हमारी जो सेहत है बहुत अच्छी रह सकती है और हम अच्छी तरह ब्रीथ कर सकते हैं। ब्रीथ मतलब सांस ले सकते हैं। और यहाँ ये जो है ये सब किससे होगा, ये ब्यूटी की चीज़ से होगा। जो ब्यूटी मतलब यहाँ पे है नेचर, नेचर से ये सब हो सकता है। I hope यहाँ तक आपको समझ आ गया होगा। नेक्स्ट है therefore on every morrow are we breathing a flowery band to bind us on the earth. यहाँ पे पोइट बोल रहे हैं कि जो Thing of Beauty है ये हमेशा के लिए क्या है, अच्छी है और हमेशा के लिए मतलब हमारे लिए अच्छी है। तो बोलता है इसीलिए हम हर सुबह, मॉरो मतलब सुबह, हर सुबह हम क्या करते हैं, ब्रीदिंग, ब्रीदिंग मतलब बांधते हैं, ठीक है, flowery band to bind us on the earth. हम फल, जो फ्लावर हैं वो बांधते हैं, उनका बैंड बनाते हैं हर सुबह। यहाँ पे एक नेचर की बात है, यहाँ पे कोई स्टोरी नहीं है, ये एक पोएम है, पोइटिकल सेंसेशन आपको फील करनी है, पोइट्री क्या बोलता है वो आपको देखना है, क्या इमेजिन कर रहा है। Actually poetry is the expression of emotions, emotions और फीलिंग्स को एक्सप्रेस करता है। तो वही यहाँ पे बोलता है कि हर सुबह हम क्या करते हैं, हम जो है वो फ्लावर्स का बैंड बनाते हैं, वो अर्थ पे रखते हैं। नेक्स्ट है spite of despondence of the inhuman dearth of noble natures of the gloomy days of all the unhealthy and over darkened ways. यहाँ पे पॉइंट बोल रहे हैं कि डिस्पोडेंस मतलब डिसअपॉइंटमेंट, मतलब हमें जो है परेशानी होती है, डिसअपॉइंटमेंट होता है। तो डिसअपॉइंटमेंट, डिसअपॉइंटमेंट के बावजूद और यहाँ पे इनह्यूमन डर्थ मतलब यहाँ पे इंसानियत की कमी के बावजूद ऑफ नोबल नेचर्स, जो नोबल नेचर नोबल इंसान होते हैं उनकी कमी के बावजूद ऑफ the gloomy days, यहाँ पे ग्लूमी डेज आ जाते हैं। ग्लूमी मतलब दुखिया दिन, जो परेशानी वाले दिन आते हैं। Of all the unhealthy and over darkened ways made for our understanding, made for our searching. तो हम क्या करते हैं, ये डार्कन्ड वेज की तरफ चले जाते हैं, हम गलत रास्ते पर चले जाते हैं। मतलब हम जब डिसअपॉइंट हो जाते हैं और नोबल इंसान की कमी जब होती है फिर हम दुखी होते हैं और फिर क्या करते हैं, अनहेल्दी हो जाते हैं और गलत रास्ते पे चले जाते हैं। यहाँ पे पॉइंट क्या बोलता है, गलत रास्ते पे जाते, इस स्टेंजा में, इस लाइन में यही बोलता है कि यहाँ पे जो है हमारे जब डिस्पो मतलब डिसअपॉइंटमेंट होती है, हम दुखी होते हैं और यहाँ पे अच्छे लोगों की कमी होती है और उसके बाद जो है हम दुखी हो जाते हैं और फिर क्या करते हैं, अनहेल्दी और ओवर डार्कन वेज पे चले जाते हैं, गलत गलत रास्ते पे चले जाते हैं।
Yes, in spite of all some shape of beauty moves away the pall from our dark spirits. यहाँ पे पोइट बोल रहे हैं हाँ फिर भी जब हम गलत रास्ते पे चले जाते हैं, लास्ट हमने पढ़ा ना इस लाइन में, गलत रास्ते पे चले जाते हैं, फिर भी हम क्या कहते हैं, कुछ शेप ऑफ ब्यूटी आती है, जो ब्यूटी होती है, खूबसूरती होती है, वो इस दुख को, इस गलत रास्ते पे चलने को हटा देती है। पाल मतलब उसका कवर ही हटा देती है फ्रॉम our dark spirits. और जो, जो हमारी स्पिरिट आती है, गलत करने की ईशा आती है, उसको हटा देती है कौन? A Thing of Beauty. यहाँ पे नेचर का जो है यही काम है, वो क्या करता है, हमारे गलत रास्ते पे जो चलना, हमारे गलत सोच रखना, हमारे जो है नोबल नेचर्स का कम होना, वो सब जो है A Thing of Beauty हटा देती है। मतलब ब्यूटी जो है यहाँ पे बहुत मायने रखती है। नेक्स्ट बोल रहे हैं poet, such the sun, the moon, trees old and young sprouting a shady bourne for simple sheep and such are daffodils. यहाँ पे पोइट बोल रहे हैं ब्यूटी कौन कौन सी चीज़ें हैं, कौन कौन सी, मैंने पहले ही बोला था नेचर के लिए ब्यूटी यहाँ पे बोला है पोइट ने। तो यहाँ पे बोल रहे हैं ब्यूटीफुल चीज़ें कौन कौन सी हैं, जैसे सन है, सूरज है, चाँद है, मून, ट्रीज हैं, young and sprouting shady bourne है, स्प्राउटिंग मतलब जो निखरने वाले फूल जो अभी निकल रहे हैं, फॉर सिंपल शीप, और ये simple sheep and such are daffodils, और ये डेफोडिल्स हैं। सिंपल शीप, शीप मतलब जो भेड़ बक-, भेड़ बकरियाँ होती हैं ना, वहाँ पे मतलब, अ, वो ग्रेजिंग कर रहे होते हैं, वो भी ब्यूटी में आते हैं। ये सब चीज़ें जो हैं क्या हैं, ब्यूटी हैं। इससे हमारे जो है दुख दूर होते हैं, हमारे गलत रास्ते पे चलने से हम, हमें रोक देता है, हमारे लिए बहुत अच्छा होता है और यही हमें क्या देता है, खुशी देता है। With the green world and with the green world they live in, and clear rills that for themselves a cooling covert make, against the hot season the mid forest break. यहाँ पे पॉइंट बोल रहे हैं कि जो ग्रीन वर्ल्ड है उसमें ही रहते हैं ये सब, मोन हो, सन हो, शीप हो, डेफोडिल्स हो, ये ग्रीन वर्ल्ड में रहते हैं, ग्रीनरी में रहते हैं जो कि कुदरत ने बनाई हैं। एंड, uh, क्लियर रील्स, रील्स मतलब नहरें, नहरें जो है that themselves a cooling covert make, और जो नहरें क्या है अपना रास्ता जो है खुद बनाती हैं, कूलिंग कवर्ट अपना रास्ता खुद बनाती हैं। जब बारिश पड़ती है बहुत ज़्यादा तो नहरें जो है ना अपना रास्ता खुद बनाती हैं ज़मीन पे, वही बोल रहे हैं against the hot season the mid forest break. और हॉट सीजन में जब बारिश पड़ती है तो फॉरेस्ट के बीच में भी रास्ता बना देती हैं। ये कौन? यही नहरें, क्लियर रील्स जिसका मतलब है नहरें, ठीक है।
नेक्स्ट बोल रहे हैं poet, rich with a sprinkling of fair musk rose blooms and such too is the grandeur of the dooms. यहाँ पे पोएट बोल रहे हैं, पहले उनने बोला ना क्लियर रील जो नहरें हैं वो भी ब्यूटी हैं, उसके बाद जो फॉरेस्ट है वो भी ब्यूटी हैं, फॉरेस्ट में जो छोटे छोटे पौधे होते हैं वो भी ब्यूटी हैं, और rich with sprinkling and fair musk rose blooms, यहाँ पे जो स्प्रिंकलिंग, स्प्रिंकलिंग मतलब जो नए नए ब्लूम्स निकलते हैं, मतलब वहाँ पे फॉरेस्ट में जो है छोटे छोटे पौधे निकलते हैं, वो भी क्या है, Thing of Beauty हैं। And such too is the grandeur of the dooms, और ब्यूटी क्या है, ब्यूटी में ये भी आता है grandeur of the dooms. Grandeur of the dooms क्या मतलब है, बहुत बढ़ चढ़ कर डेथ, बहुत बड़ी death. And such too is the grandeur of the dooms, और जो बड़े बड़े लोगों की डेथ होती है, जो बड़े बड़े जिन्होंने राज किए जैसे सिकंदर जैसे, उनकी डेथ होती है, उधर बहुत सारे लोग आते हैं, वो भी जो है एक ब्यूटी है। यहाँ पे पोएट जो है पहले क्या बोलते हैं, rich with the sprinkling of fair musk rose blooms, बोलते हैं जो छोटे छोटे स्प्रिंकलिंग मतलब निकलने वाले फूल होते हैं फॉरेस्ट में, छोटे छोटे फूल होते हैं, वो भी पूरे मतलब फैल जाते हैं, ब्लूम्स मतलब फैलना, ब्लूम मतलब फैलना, निखरते हैं, वो भी Thing of Beauty है। और उसी टाइम ये भी, ये भी बोलते हैं जो बड़े बड़े लोगों की डेथ होना, बड़े बड़े लोग जिनने राज किया था, सिकंदर जैसे लोग, जब लोग इकट्ठे होते हैं उस उनकी डेथ पे, वो भी एक ब्यूटी है। ग्रैंड्योर ऑफ the डोम्स मतलब ग्रैंड्योर मतलब बहुत बड़े बड़े लोगों की जो है डोम्स मतलब डेथ होना। We have imagined for the mighty dead, बोलता है हमने जो है ये माइटी डेड जो है इमेजिन किया है, जब बड़े बड़े लोगों की डेथ होती है हमने इमेजिन किया है, तो वो भी एक क्या है, A Thing of Beauty है, ये सोर्स ऑफ खूबसूरती है। All lovely tales that we have heard or read, an endless fountain of mountain drink, pouring on to us from the heavens brink. यहाँ पे बोल रहे हैं कि जो भी लवली टेल्स हैं, खूबसूरत स्टोरियाँ हैं जो हमने आज तक सुनी हैं, पुरानी स्टोरी हमारे मिथ्स जो हमें दादा परदादा सुनाते थे, वो सब क्या है, वो सब Thing of Beauty है। जो हमने आज तक स्टोरी सुनी है वो क्या है, Thing of Beauty है। और endless and fountain of immortal drink, ये एक फाउंटेन की तरह है ब्यूटी जो कभी ख़त्म नहीं हो सकती है, हमेशा के लिए हम इसको पी सकते हैं। जो हम स्टोरी सुनते हैं पुरानी, तो उससे जो है हमें ब्यूटी मिलती है, हमें खूबसूरती दिखती है। तो ये जो है इमॉर्टल है, ख़त्म नहीं होगा। इमॉर्टल होता है ख़त्म होना, इमॉर्टल होता है जो ख़त्म नहीं होता है। फाउंटेन होता है जो निकलता है, जैसे फाउंटेन जहाँ से मतलब सोर्स ऑफ ब्यूटी यहाँ पे बोल सकते हैं हम। Pouring on to us from the heavens bring, और ये जो ब्यूटी है ये हेवन की तरफ से आती है, आसमान की तरफ से आती है या ऊपर वाले की तरफ से आती है, गॉड की तरफ से ये ब्यूटी हमें आती है। I hope आपको समझ आ गया होगा। यहाँ पे कुछ वर्ड मीनिंग्स हैं, आप खुद देख लेना। फाउंटेन मैंने बोला सोर्स, पावरिंग मतलब पढ़ना, इमॉर्टल मतलब जो ख़त्म नहीं, नहीं होता है, मॉर्टल मतलब ख़त्म होना, ग्रैंड्योर मतलब बहुत बड़ी, मैंने बोला ना ग्रैंड्योर ऑफ the डोम्स, बहुत बड़ी लोगों की डेथ, ठीक है। We have imagine for the mighty dead, हमने इमेजिन किया उनको, माइटी डेड को देखा है, इमेजिन किया है। जब हम उनको मतलब बड़े लोगों की डेथ को इमेजिन करते हैं तो हमें क्या दिखता है, दिखता है सोर्स ऑफ ब्यूटी, ठीक है। तो ये आपको जो है अच्छी तरह पढ़नी है, इसकी समरी भी पढ़नी है। तो ये वीडियो एक दो बार आप देखेंगे अच्छी तरह समझ आ जाएगी। तो यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस हैं, जैसे list the things of beauty mentioned in the poem. तो यहाँ पे पोएम में कौन कौन सी ब्यूटीफुल चीज़ों की बात की है, मून, सन, अर्थ या फाउंटेन, ठीक है। यहाँ पे फाउंटेन और भी हमने किस किस चीज़ की बात की है, mighty death, grandeur of the dooms, जो बड़े बड़े लोगों की डेथ है, फाउंटेन की डेथ, फाउंटेन के बारे में बात की, शीप, डेफोडिल्स, ये सब जो है क्या है, Thing of Beauty हैं। List the things that cause suffering and pain. Suffering and pain क्या काज करती है, जो हमने पढ़ा था सेकंड स्टेंजा में, सफरिंग एंड पेन क्या काज करता है। यहाँ पे ना डिस्पाइट ऑफ डिसअपॉइंटमेंट होती है, जो नोबल्स की कमी है, नोबल नेचर की कमी है और ग्लूमी डेज आते हैं, उससे जो है क्या होता है, सफरिंग और पेन होता है। What does the line therefore are we gathering a flowery band to bind us on earth suggest to you. यहाँ पे इसका मतलब क्या है, यहाँ पे हमने लाइन पढ़ी ना, इसका मतलब ये मैंने बोला था कि हम दूसरे दिन क्या करते हैं, फ्लावर्स को बांधते हैं, उनको इकट्ठा करते हैं। यहाँ का मतलब यहाँ है कि हर दिन सुबह हम क्या है, अपने थॉट्स को, अपनी सोच को इकट्ठा करते हैं, रिकलेक्ट करते हैं और फिर जो है नई सुबह शुरू करते हैं। What makes human beings love life in spite of troubles and sufferings. तो हमें क्या होता है कि हम क्यों इसको प्यार करते हैं फिर भी human beings, what makes human being love life, ज़िंदगी, अपनी ज़िंदगी को प्यार क्यों करते हैं, क्योंकि हमें होप होती है। यहाँ पे पोएट ने बोला है हमें होप होती है और नेचर ने जो है हमें ब्यूटी दी है और उस ब्यूटी की वजह से हमारी होप ही होती है। Why is grandeur associated with mighty dead? Grandeur जो है ये माइटी डेड से क्यों एसोसिएटेड है? यहाँ पे ग्रैंड्योर मतलब बहुत बड़ी, ग्रैंड, ठीक है, और ये माइटी डेड मतलब लोग, बड़े लोगों की डेथ को बोलते हैं माइटी डेड। जो बड़े बड़े लोग जिन्होंने राज किया है, जिन्होंने कुछ करके गए हैं इस दुनिया से, उनकी डेथ को क्या बोलते हैं, माइटी डेड, ठीक है। Do we experience things of beauty only for short moments और do they make us a lasting impression on us. यहाँ पे पोइट बोलता है क्या हमें जो ब्यूटी है, सोर्स ऑफ ब्यूटी, ये कुछ टाइम के लिए रहती है या हमेशा के लिए रहती है? तो यस, ये हमेशा के लिए रहती है, पोइट बोलता है, क्योंकि सोर्स जो है इसका सोर्स ख़त्म नहीं होता है, ये इमॉर्टल होता है, ये हमेशा सोर्स आता रहता है नेचर से हमें और हमें Thing of Beauty मिलती है। What images do the poet use to describe the beautiful bounty of the earth? कौन कौन से इमेजेस पोइट ने यूज़ किए हैं, तो ये आपको वहाँ पे अपने गाइड में मिल जाएंगे, वहाँ से आप पढ़ लेना। ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है, कौन कौन सी इमेजरी जो है पोइट ने यूज़ की है। इमेजरी क्या होता है? जब भी कोई पोइट एक लाइन यूज़ करता है, कोई वर्स यूज़ करता है, उस पढ़, उस लाइन को पढ़ के हमारे माइंड में एक इमेज बन जाती है, एक फोटोग्राफ बन जाता है, एक पिक्चर सी बन जाती है, तो उसको बोलते हैं इमेजरी। ये पोइट यूज़ करते हैं अपने पोइट्री में। I hope आपको समझ आ गया होगा। इस वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए और शेयर कीजिए यार, अपने व्हाट्सएप पे अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर कीजिए, ताकि मैं और आपके लिए वीडियोस बना पाऊँ। Thank you very much.